नमस्ते दोस्तों, टाइम हमारे जीवन का बहुत ही कीमती हिस्सा है, क्योंकि टाइम कभी सोचता नहीं, टाइम कभी रुकता नहीं और टाइम कभी बिकता नहीं। टाइम इज़ मनी. टाइम बहुत अनमोल है, टाइम बहुत ही वैल्यूबल है। इसे बर्बाद नहीं करना चाहिए, इसे सोच समझ कर यूज़ करना चाहिए। इस तरह के डायलॉग हमने बचपन से लेके अब तक अनगिनत बार सुने होंगे, लेकिन क्या सच में इनका हमारे ऊपर कोई असर हुआ है? शायद ही एक दो को छोड़ के। तो ऐसा क्यों है कि टाइम इतना कीमती होने के बाद भी हम इसका अच्छे से उपयोग नहीं कर पाते? क्या आपको इसका उत्तर पता है? मैं आपको तीन ऐसे रीज़न बताऊंगा जिस कारण से हम टाइम का यूज़ नहीं कर पाते। कारण नंबर वन, शायद हमें सिखाया ही नहीं गया कि टाइम का यूज़ कैसे किया जाए। कारण नंबर टू, शायद हमें टाइम की वैल्यू नहीं पता, हमें समय की कीमत ही नहीं पता। कारण नंबर थ्री, मुझे लगता है कि टाइम हमें हद से ज़्यादा क्वांटिटी में मिला है, जिस वजह से हमें लगता है कि वो कभी ख़त्म होने वाला ही नहीं है, जिस वजह से हम समय की कीमत नहीं करते। कारण भले जो भी हो, सच तो ये है कि हमें समय को लेके गलत फहमी है, यूँ कहें तो एक मिथ है। हमें लगता है जो ये काम है हमने आज नहीं किया तो क्या हुआ, कल का दिन तो है ना, और वो और वो कल कभी नहीं आता, और उस काम के पीछे हम हफ्तों बर्बाद कर देते हैं। अगर आपको सच में टाइम की कीमत पता करनी है तो उस इंसान से पूछिए जिसको कुछ सेकंड के लिए हार का सामना करना पड़ा है, या फिर ओलंपिक में खेलते एक खिलाड़ी से पूछिए कि उसके लिए एक सेकंड कितना मायने रखता है, या हो सके तो उस इंसान से पूछिए जो अगले पल मरने वाला है और वो कुछ पल जीने के लिए सब कुछ लुटाने को तैयार है, अपने सब कुछ देने को तैयार है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या टाइम सचमुच कीमती है? अगर आप मुझसे पूछते हैं कि टाइम सच में कीमती है तो मैं कहूँगा हाँ, टाइम बहुत कीमती है, बहुत वैल्यूबल है। अब आप पूछेंगे इसका सॉल्यूशन क्या है, टाइम का उपयोग करना हम कैसे सीखें, तो मैं इस वीडियो में आपके साथ में seven most important simple and basic steps share करने वाला हूँ, जो कि मैंने रिसेंटली एक बुक पढ़ी है, time management by Sudhir Dixit. इस बुक में अराउंड थर्टी ऐसे स्टेप्स दिए गए हैं जिसका यूज़ करके आप टाइम मैनेजमेंट यूज़ करना सीख सकते हैं। वैसे तो ये बुक ओनली सेवेंटी फाइव रुपीज़ की है, बट ये बुक आपकी लाइफ में बहुत सारी लाखों रुपए की वैल्यू ऐड करती है। मैं चाहता हूँ कि ये स्टेप्स बताने से पहले आप अपने पास एक नोट या डायरी लिख रख ले और उसमें ये सारे नोट कर ले, क्योंकि लिखा हुआ हमेशा याद आता है और आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा, आपका टाइम सेव होगा। So let's start. Step number one, make a diary of your time. अपने समय की डायरी या नोटपैड बनाएं, हो सके तो पॉकेट साइज बनाएं जो हमेशा आपके साथ में रहती हो। इसका फ़ायदा क्या होगा?
इमेजिन करो कि आपके मदर ने आपको बाज़ार से कुछ सामान लाने को कहा, जैसे कि एक किलो शक्कर, दो किलो आलू, तीन किलो प्याज, पाँच किलो आटा, आधा किलो रवा एक्सेट्रा। क्या आपको लगता है ये सारा सामान आप बिना नोट किए या बिना लिखे बाज़ार से सही तरीके से ला सकते हैं? कोशिश भी मत करना। अगर आप ऐसा करेंगे तो आलू का कांदा हो जाएगा और कांदा का आलू हो जाएगा और बिना वजह आपको आपकी मदर से डांट खानी पड़ेगी। जब हम इस तरह के काम बिना लिखे नहीं कर सकते तो time management के काम हम बिना लिखे कैसे कर पाएंगे? तो time management के जितने भी काम हैं उनको लिखना बहुत ज़रूरी है। उससे होगा ये कि आपको पता रहेगा कि आपको कौन सा काम कब करना है और कब ख़त्म करना है। तो आप अपने टाइम की डायरी बनाइए, उसमें स्टार्टिंग में चार से पाँच इंपॉर्टेंट वर्क्स की लिस्ट रखिए, लिखना शुरू कीजिए और धीरे-धीरे आप अपने काम बढ़ा सकते हैं। तो आज ही अपने टाइम की डायरी बनाइए और अपना टाइम मैनेज कीजिए। Step number two, make a list of important works. उन सारे कामों की लिस्ट बनाइए जिन्हें करना बहुत इंपॉर्टेंस है। पहले ये जान ले कि इम्पोर्टेंट वर्क्स का मतलब क्या। डेली लाइफ के काम जैसे कि बाथिंग, ब्रशिंग, ब्रेकफास्ट, इन्हें आप भूल के भी अपने इंपॉर्टेंट वर्क्स की लिस्ट में न डालें, बल्कि वो काम जिसको करने से आपकी लाइफ में वैल्यू ऐड होगी और आपके फ्यूचर के गोल अचीव करने में हेल्प होगी, वो सारे इंपॉर्टेंट काम। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे कि reading a book, exercise, meditation, writing a book या लर्निंग अ न्यू स्किल, इस तरह का कोई भी काम जो आपके लाइफ में वैल्यू ऐड करे वो सारे आपके इंपॉर्टेंट वर्क्स हो गए। सबके लिए अपने अपने अलग-अलग इंपॉर्टेंट वर्क्स होते हैं, यानी कि कुछ भी हो सकता है। कोई भी वो काम जो आपकी लाइफ में वैल्यू ऐड करे, जिसकी वजह से आपकी लाइफ में कुछ वैल्यू ऐड हो। ये काम आपकी जॉब से रिलेटेड हो सकता है, अपने बिजनेस से रिलेटेड हो सकता है और किसी भी काम से रिलेटेड हो सकता है। Benjamin franklin की बहुत ही अच्छी लाइन है जो कहती है, an investment in knowledge gives best return in future. तो आप भी ऐसा ही करें, अपना समय अपना नॉलेज में इन्वेस्ट करें और अच्छी रिटर्न पाए फ्यूचर में। Step number three, use of time in travelling. आजकल ट्रैवल करना हमारे लाइफ का हिस्सा बन गया है। लोगों को जॉब्स और बिजनेस के रिगार्डिंग बहुत ट्रैवल करना पड़ता है और उसमें कितने ही घंटे वेस्ट हो जाते हैं। अगर हम ट्रैवलिंग के समय टाइम को यूज़ करना सीख लेते हैं तो हमारे कितने ही घंटे वेस्ट होने से बच जाएंगे और आने वाला रिजल्ट, आने वाला फ्यूचर बदल सकता है और हमें इससे बहुत बेनिफिट होंगे। यहाँ तक कि bill gates जैसे सफल लोग ट्रैवलिंग के समय अपने इम्पोर्टेंट कॉल पूरा करते थे। यहाँ तक कि thomas Edison भी जब भी ट्रेन से ट्रैवल करते थे वो अपने एक्सपेरिमेंट में लग जाते थे और अपना समय यूज़ करते थे।
जैसे कि आपने देखा कि सफल लोग भी टाइम को लेके कितना अलर्ट थे। अगर आप भी अपने टाइम को बचा कर यूज़ करना चाहते हैं तो use of time in travelling इस स्किल को सीखना होगा और आपके लाइफ बदल सकती है, आपके रिजल्ट बदल सकते हैं।
स्टेप नंबर फोर, काम सौंपना सीखे। काम सौंपना एक time management की बहुत ही कमाल की स्किल है जो हम सबको आनी ही चाहिए। काम सौंपने का मतलब ये नहीं कि काम चोरी करना है। काम सौंपने का मतलब है कि अपने काम को किसी दूसरे योग्य लोगों द्वारा पूरा करवाना। उससे होगा ये कि आपका बहुत सारा टाइम बचेगा, आप उस टाइम को किसी महत्वपूर्ण काम में लगा सकते हैं या कोई नई स्किल, टेक्निकल स्किल सीख सकते हैं और जिससे आप बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं। एग्जाम्पल, बड़ी-बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियां अपने कामों को लोगों को जॉब देके पूरा करवाती हैं जिससे वो ज़्यादा सफल हो पाए। बड़े-बड़े व्यापारी भी अपने छोटे-छोटे कामों को लोगों को जॉब देते हैं और उनसे पूरा करवाते हैं ताकि वो ज़्यादा पैसे अर्न कर सके, ज़्यादा सफल हो सकते हैं। आपको एक बात समझनी होगी कि इंसान सब कुछ नहीं कर सकता। अगर आपको लाइफ में आगे बढ़ना है, सफल होना है, तो आपको काम सौंपने की स्किल आनी ही चाहिए। उससे ये होगा कि आपका बहुत सारा समय बचेगा, आप इस समय को कहीं और इन्वेस्ट कर सकते हैं। काम सौंपना सीखे। अगर लगता है कि कोई काम आपका बहुत कॉन्फिडेंशियल है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सीक्रेट है, बहुत ही सेंसिटिव काम है, तो उस काम को आप खुद कर सकते हैं। लेकिन काम सौंपना एक ऐसी स्किल है जो हम सबको आनी ही चाहिए। Step number five, prime time में काम करना सीखें। ये प्राइम टाइम क्या होता है? एग्जाम्पल, टेलीविज़न पर ऐड दिखाने के लिए अलग-अलग समय के हिसाब से अलग-अलग कीमत होती है, लेकिन आठ से दस के बीच में ही सबसे ज़्यादा एडवर्टाइज की कीमत होती है, क्योंकि उस समय ही मैक्सिमम दर्शक व्यूवर्स अवेलेबल होता है टीवी देखने के लिए, जिस वजह से वह एक प्राइम टाइम होता है, क्योंकि मैक्सिमम ऑडियंस उसी समय टीवी देखती है और उस समय ऐड कीमत बहुत ज़्यादा होती है। इसी प्रकार दिन में चौबीस घंटों में से कुछ समय ऐसा होता है जिस वक्त हमारा बॉडी, हमारा माइंड एनर्जेटिक होता है, फ्रेश होता है और बहुत रचनात्मक होता है। तो अपना प्राइम टाइम आप पहचानें और अपने प्राइम टाइम के हिसाब से काम करें। अपने प्राइम टाइम में सबसे क्रिएटिव और महत्वपूर्ण काम करें। इससे फ़ायदा ये होगा कि प्राइम टाइम में काम करने की वजह से आपके बहुत सारे काम एक ही घंटे में पूरे हो जाएंगे, जो कि कितने ही दिनों में नहीं होते। हर एक का अपना अपना प्राइम टाइम होता है, किसी का दोपहर का, किसी का रात का, किसी का सवेरे का। आप अपना प्राइम टाइम पहचानिए और उसके हिसाब से काम कीजिए। प्राइम टाइम में काम करने का यही फ़ायदा है कि आप बहुत सारे काम बहुत जल्दी और इफेक्टिवली कर सकते हैं। अपने छुटपुट के कामों को किसी और समय पर डाल दें और प्राइम टाइम में सबसे इम्पोर्टेंट काम करें। कितने घंटे काम करना है इसके बजाय कितने काम आपको ख़त्म करने हैं ये आप प्राइम टाइम में डालें, उससे आपके सारे काम जल्दी से ख़त्म होंगे। स्टेप नंबर सिक्स, Make a deadline of your work. अपने जितने भी काम हैं उनको एक डेडलाइन दें। अब आपको मैं एक एग्जांपल देके बताऊंगा। आपको याद है जब स्कूल और कॉलेज के टाइम जब हमें प्रैक्टिकल बुक सबमिशन करना होता था तो हम साल भर उसको टच नहीं करते थे, लेकिन जिस दिन आपको प्रैक्टिकल बुक सबमिट करना है उसी एक दिन या उसके एक दिन पहले आप दिन भर बैठ के, रात भर बैठ के उस बुक को कंप्लीट करते थे और अगले दिन उस बुक को सबमिट करते थे। ऐसा क्यों हो पाता था? क्योंकि आपको पता था कि ये इसकी डेडलाइन है, अगर मैंने इसे नहीं दिया तो प्रॉब्लम हो सकती थी। तो जिस वजह से आप क्या करते हैं, आप अपना पूरा टाइम, अपना पूरा फोकस, पूरी एनर्जी लगा के उस काम को पूरा करते हैं। अपना फोकस, कॉन्सेंट्रेशन सब कहीं से भी छोड़ के उस काम पे फोकस करते हैं और उस काम को पूरा करने के लिए प्लान बनाते हैं, नए नए आइडियाज सोचते हैं और कहीं से भी कुछ भी करके आप उस बुक को, प्रैक्टिकल बुक को कंप्लीट करते हैं ऑन the time. आपको पता है अगर नहीं करेंगे तो प्रॉब्लम हो सकती है, आपको एग्जाम में नहीं बैठने दिया जाएगा। ये बात आपके दिमाग में कहीं ना कहीं आपको कुछ एक्टिव करती है, आपको प्लान, एक्शन लेने के लिए मोटिव करती है। डेडलाइन बहुत कमाल की होती है। डेडलाइन होने से होता है कि आपके अंदर एक नई एनर्जी आती है, आपके दिमाग में कहीं ना कहीं वो होता है कि मुझे इस टाइम से पहले इस काम को पूरा करना है। तो हर काम में डेडलाइन होना बहुत ज़रूरी है। डेडलाइन होने से आपके सारे काम टाइम पे ख़त्म होंगे और यही होती है डेडलाइन की पावर। इसीलिए ऑथर कहते हैं कि आप जितने भी आपके काम हैं इंपॉर्टेंट, उनको एक स्पेसिफिक डेडलाइन दीजिए और उस डेडलाइन पे पूरा कीजिए और जिससे आपको सफलता मिलेगी। डेडलाइन पे सारे काम पूरे करना बहुत ज़रूरी है और ये होती है power of deadline. Step number seven, phone और इंटरनेट पे कम समय वेस्ट करें। फ़ोन और इंटरनेट दोनों ही ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के वरदान है, या यूँ कहें तो फिफ्टी फिफ्टी है, वरदान या श्राप। अब आप कहेंगे वो कैसे? ये जो स्मार्टफोन है ना, ये बहुत ज़्यादा स्मार्ट है। ये कब आपसे आपका समय चुरा लेता है आपको पता ही नहीं चलता। आपका सबसे कीमती चीज़ जो है वो है टाइम होता है, जो आपसे आपका स्मार्टफोन चुरा लेता है। आपको पता है कुछ सेकंड्स और मिनटों के लिए लोग लाखों खर्च करने को तैयार है। स्मार्टफोन के features, cameras, games, socila media, internet, ये सारे प्लेटफॉर्म आपसे आपका समय चुरा लेते हैं। आप socila media पे कुछ काम से जाते हैं और कब आपके कुछ मिनट घंटों में बदल जाते हैं आपको पता ही नहीं चलता। इसीलिए आप निश्चित कर ले कि आपको कहाँ कितना समय व्यर्थ करना है या यूज़ करना है। ये आपके ऊपर है, टोटल आपकी चॉइस है कि आपको कहाँ कितना समय स्पेंड करना है। इससे होगा ये कि आपके एनर्जी, भी बचेगी और आपका टाइम भी बचेगा। जब भी आप कोई इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण काम करें तो अपने फ़ोन को साइलेंट या बंद करके आपसे दूर रखें, ताकि आपका कॉन्सेंट्रेट नहीं टूटेगा, आपका फोकस नहीं टूटेगा और आपका काम मोर प्रोडक्टिविटी से होगा, मोर फोकस से होगा। तो हमेशा ध्यान रखें कि फ़ोन और इंटरनेट पे उतना ही समय डालें, उतना ही समय स्पेंड करें जितनी उसकी ज़रूरत है। कोई इंपॉर्टेंट पोस्ट है तो उसे आप लेटर बाद में के लिए देख सकते हैं। तो ये होता है सेवन पॉइंट और, और, और अब ये आपकी चॉइस है कि आपको कौन सा ऑप्शन सिलेक्ट करना है। ये टोटली अब आपके ऊपर आपकी चॉइस है। ये थे सेवन मोस्ट इम्पॉर्टेंट और सिंपल स्टेप्स जिसका यूज़ करके आप अपने लाइफ में टाइम को यूज़ करना सीख सकते हैं, बहुत अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हैं। ये था आज के वीडियो के लिए इतना। ये जो सारी बातें हैं मैंने आपको time management book by Sudhir Dixit इस बुक से बताई है। जाने से पहले मैं कुछ कोट्स इस वीडियो में आपके लास्ट में रख दूंगा जिसे आप ज़रूर पढ़ें और आपको बहुत हेल्प मिलेगी। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियो आप तक जरूर पहुंचे। और वीडियो को देखने के लिए एक बार फिर से दिल से आपका धन्यवाद।